बढ़ते हैं विजय आप बताएं आपकी तरफ से पहला शेयर क्या होगा विजय प्लीज अन्म्यूट यॉरसेल्फ मेरा जो पहला चॉइस है स्टॉक का वो है टाटा मोटर्स मैंने पहले भी मेंशिन किया अभी इनीशली कि आसी बारत की बहुत सरी कंपनीज हैं जिन्होंने एक ग्लोबल फूट्प्रिंट बनाया है और जो यूके की शान कहीं जाती थी ब्रिडिश ब्रिडिश की शान कहीं जाती थी जैगवार लैंड रोगर उसको Tata Motors ने खरीदा तो इसके द्वारा इसको एक global footprint मिला और जिस तरीके से Tata Motors अपने आपको evolve कर रहा है भारत में उने कई सारे नए models निकाले हैं पिछले 3-4 सालों में जो लोगों को बहुत समझ में आ रहे हैं अच्छे लग रहे हैं Tata Motors है, Harrier है और बहुत सारी गाड़ियां जो पहले नहीं दिखती थी जहां पे styling में, features में कहीं न कहीं Tata Motors पिषड़ा हुआ था तो अब JLR का जो design strength है, engineering strength है, वो आने के बाद मुझे लगता है कि बहुत अच्छा भारतिय मूल की जो गाड़ियां उनके लिए भी बहुत अच्छा होगा और global तो काम करे रहे हैं अब भी globally भी एकर हम बात करें, थोड़ा चाइना में COVID की वज़े से दिक्कते थी और जो प्रोलॉंग भी हुई चाइना में और काफी हद तक चाइना बन था, काफी बड़ा market Jaguar Land Rover का चाइना है चाइना में जैसे ही अब चीज़ें खुलेंगी, मुझे लगता आने वाले तिमाईयों में JLR की जो sales हैं चाइना से बहुत अच्छे मिलने वाली है एक और बात जो management ने कही कि 2030 तक वो completely EV जाने की बात कर रहे हैं ये बात आपके सारे दर्शकों को मैं कहना चाहता हूँ कि backward और forward integrated company है Tata Motors Tata chemicals बहुत काम कर रही है बैटरी में तो EV की बैटरी में चाइब वो sodium आयन हो, lithium आयन हो उस पे काफी ये लोग काम कर रहे हैं और मेरा ये मानना है कि ये global hub बनेगा भारत और UK बैटरी के लिए तो Tata Motors मुझे बहुत अच्छा लगता है और मेरा ये अंदेशा है कि यदि कोई थोड़ी लंबी अपदी तक इस company को hold करके रखे तो ये 800 का सर्वी टच कर सकता है इसका जो all time high था करीब करीब 620 रुपए था जो 2015 में इसने टच किया था और उसके बाद ये नीचे ही रहा है मगर अब जिस तरीके से company पूरी evolve हुई है और हमने transformation देखा है इस company में मेरा ये मानना है Tata Motors बहुत अच्छा करेगा अगर को लबी अपनी तक लेकर इसको रखता है तो बहुत अच्छा मुनाफ़ा इसमें मिलना चाहिए 800 के टागेट के लिए मैं इसको recommend करना चाहिए 800 का टागेट यहां पर Tata Motors खरीदारी की राए EV का एक major play और आपको बता दे company की तरफ से जो commentaries भी आती हुई दिखें लगातार order book बढ़ने की यहां पर खबरें हमने देखी हैं चिप supply एक हद तक improve होता हुआ दिखाए जो कि company कारोबार के लिए काफी bullish हैं काफी positive हैं और यहां पर काफी हद तक company आपने debt को भी कम करने की कोशिश कर रहे हैं जिसके चलते कारोबार आप जो है वो आगे और बढ़ता हूँ और एक बड़ा positive trigger यह भी माना जा रहा है clearly Tata Motors एक अच्छा प्लियर और इसे लंबी आविधी का नजरिया बना कर आप इन सतरों पर खरीद कर चल सकते हैं क्योंकि attractive levels पर फिलहाली आपको मिल रहा है और आगे अच्छी तेजी के अनुमान है इन सतरों पर फिल शायद ना मिले तहां पर इस sale का मौका आप बिल्कुल नचुके यह रहा है हमारी तरफ से आपके लिए